Hi my beautiful beautiful souls, कैसे हैं आप लोग? आपका अपने इस triple five awaken soul tarot channel पर बहुत ज़्यादा स्वागत है, बहुत ज़्यादा वेलकम है गाइस। चैनल को लाइक सब्सक्राइब करने के लिए, शेयर करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत ज़्यादा थैंक यू। अभी भी कर सकते हैं आप लाइक। ओके सो गाइस, ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया है कि बहुत सारे लोगों का मुझे मैसेज भी आया और कमेंट्स भी आए कुछ लोगों के कि जो मैं टेक्निक्स आपको बताती हूँ, manifestation टेक्निक्स बताती हूँ, क्या ये सच में वर्क करती हैं, ये कैसे वर्क करती है, lawofattraction वर्क कैसे करता है, and the most important part is let go. तो जो सबसे डिफ़िकल्ट पार्ट होता है कि आप Let Go Kaise Karoge, ठीक है, यस, आप Let Go कैसे करेंगे, ये सबसे डिफ़िकल्ट पार्ट है। और ये क्वेश्चन ना आप मतलब मुझसे बहुत सारे लोगों ने पूछा, डीएम करके पूछा, पर्सनल मैसेजेस में पूछा, अपार्ट फ्रॉम दैट मुझे कमेंट्स भी आए। तो मुझे लगता है कि ये बताना मुझे बहुत ज़रूरी था कि कैसे आप अपने विश को या ये टेक्निक को Let Go कर सकते हैं। तो गाइस, सबसे पहले तो lawofattraction कैसे वर्क करता है। lawofattraction जब आप यूज़ करते हैं, इसका मतलब सिंपली आप जो भी यूनिवर्स में है, जो भी आप चाहते हैं वो आपका ही है और आप उसे सिर्फ अट्रैक्ट करें। अगर आप चाहते हैं, आपने उसे सोचा है, इट मीन्स कि डेफिनेटली वो चीज़ पॉसिबल है, और क्योंकि वो पॉसिबल है तो वो यूनिवर्स में कहीं ना कहीं है। टाइम क्या है? टाइम यही है जो चल रहा है, ठीक है। आज पास्ट है, आ, मतलब कल पास्ट है, आज प्रेजेंट, नेक्स्ट डे फ्यूचर होगा। तो ये जो टाइम है ये चलता जा रहा है, आपको दिख नहीं रहा है कुछ भी। आपने सिर्फ एक क्लॉक बनाकर उसको डिनोट किया हुआ है, बट नहीं, ये जो टाइम है ये चल रहा है। जो आपका फ्यूचर में है वो कभी ना कभी प्रेजेंट बनेगा और जो प्रेजेंट है वो कभी ना कभी पास्ट बनेगा। तो आप सिर्फ अपने फ्यूचर सेल्फ से अपनी वो चीज़ें प्रेजेंट में थोड़ा सा वाइब्रेशंस को इंक्रीज़ करके, उसकी फ्रिक्वेंसीज़ को इंक्रीज़ करके जल्दी लेते हैं, क्योंकि ये सारा जो वर्ल्ड है ये ही एक एनर्जी है, एक फ्रिक्वेंसी पे बेस्ड है। आपके जो वाइब्रेशंस हैं वो मैटर करते हैं। अगर आपके वाइब्रेशंस हाई हैं तो आपको हर चीज़ बहुत जल्दी मिल जाती है, और अगर आपके वाइब्रेशंस हाई नहीं हैं, आप नेगेटिविटी से घिरे हुए हैं, आप हर चीज़ पर डाउट करें कि वो चीज़ आपकी है या नहीं है, तो डेफिनेटली आपको मिलने में टाइम तो लगेगा। हो सकता है वो आप ही की है, लेकिन क्योंकि आपके अंदर वो डाउट है इसलिए आप नहीं कर पा रहे हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है lawofattraction में, जो मैं हमेशा बताती हूँ, वो होता है एक्शन। अगर आपको कोई चीज़ है, आपकी ही है, तो आपको उसके लिए थोड़ा तो एक्शन लेना ही पड़ेगा। दो आप उसके लिए manifestation कर रहे हैं, अपनी वाइब्रेशंस इंक्रीज़ कर रहे हैं, लेकिन एक्शन तो परफॉर्म करना ही पड़ेगा। जब तक आप उसके लिए एक्शन नहीं करेंगे वो चीज़ आपको कैसे मिलेगी? तो अगर ये सपोज़ ये एक स्टोन है गाइस, अगर ये स्टोन यहाँ रखा हुआ है, मुझे पता है ये मेरा ही है, बट अगर ये मेरा है तो भी मुझे उसको लेना तो पड़ेगा ना, उठाना तो पड़ेगा अपने लिए।
क्योंकि मुझे उसे यूज़ करना है। तो अगर मैं उसे उठाऊंगी it means कि वो मेरा एक्शन है, मुझे उसे जाकर लेना है, वो ये मेरा एक्शन है। तो इसी तरह से lawofattraction में एक्शन मैटर करता है। लेट गो आप उस manifestation टेक्निक को करते हो जो आप अपनी वाइब्रेशन, अपनी फ्रिक्वेंसी को रेज़ करने के लिए करते हो। और सबसे इम्पॉर्टेंट कि हम फ्रिक्वेंसी रेज़ क्यों करते हैं, वाइब्रेशन रेज़ क्यों करते हैं, इससे क्या होता है? हर चीज़ जो है एनर्जी पे चल रही है, हर चीज़ हमारी आ, मतलब ये पूरा सोलर सिस्टम, गैलेक्सीज, हमारी लाइफ एक एनर्जी पे बेस्ड है। तो कहीं ना कहीं कोई फ्रिक्वेंसी है। लाइक हम जैसे रेडियो में आ, हमें पता होता है अलग अलग फ्रिक्वेंसीज़ पर अलग अलग चैनल्स वर्क कर रहे होते हैं। आप जैसे ही फ्रिक्वेंसी सेट करते हो वो चैनल आप सुन लेते हो। जस्ट लाइक दैट आपको अपनी फ्रिक्वेंसी सेट करना होता है। फ्रिक्वेंसी सेट करने के लिए आप इस टेक्निक का यूज़ करते हो, अपने आप को फोकस रखते हो, आप आ, इस तरह से अपने आप को एकदम शांत कर लेते हो, स्टेबल कर लेते हो, ताकि आपकी जो फ्रिक्वेंसी है, आपकी जो एनर्जी है वो एक तरह से ट्यून हो सके। आपको पता है कि ये चीज़ आपकी है तो आप उस पर ट्यून कर रहे हो अपनी फ्रिक्वेंसी को। जस्ट लाइक आपको चैनल पता होता है, <laughs> लाइक रेडियो मिर्ची <laughs> मुझे भी अच्छा लगता है, सो मैं ऐड नहीं कर रही, जस्ट बता रही हूँ। उसका अगर फ्रिक्वेंसी है 98.3 तो मैं जाऊँगी उस चैनल को अपने जो भी डिवाइस है उस पर जाकर ट्यून करूँगी, भाई मुझे ये वाला चैनल चाहिए, तो वो मुझे सुनने मिलेगा। जस्ट लाइक दैट आपको अपने जो भी विश है उसे पूरा करने के लिए एक स्टेबल फॉर्म में आना होता है, उस वाइब्रेशन को रेज़ करना होता है। अपने वाइब्रेशन रेज़ करना मतलब आप उस चैनल को ट्यून करने जा रहे हो और आपको जो भी चीज़ चाहिए, सपोज़ ये स्टोन ही चाहिए, तो मैं इस स्टोन पे फोकस करूँगी। मेरा सारा इंटेंशन होगा कि ये स्टोन जो यहाँ रखा हुआ है मैं इस तक कैसे पहुँचूँ और मुझे ये मिल जाए। तो मैं स्टोन पर फोकस करूँगी कि मुझे स्टोन चाहिए और इस तरह से मैं अपनी एनर्जी, अपनी फ्रिक्वेंसी को स्टोन पर ट्यून करूँगी। जस्ट लाइक दैट आपको अपनी आ, कोई भी जो विश है उसको ट्यून करना है। अब ट्यून करने के अलग-अलग वेज़ होते हैं और उसको ट्यून कैसे करते हैं हम अलग-अलग स्पेल्स और रिचुअल से या फिर हमारी manifestation टेक्निक से, क्योंकि अल्टीमेट एम हमारा फोकस करना ही है उस एक पर्टिकुलर चीज़ में। अगर आपने आ, <laughs> देखेंगे ना कि कभी भी आप किसी चीज़ पर फोकस करते हैं तो आपका माइंड इधर उधर भागता है और उस माइंड को ना भागे और ये सिर्फ इधर ही फोकस रख सके, इसलिए हम manifestation टेक्निक्स करते हैं। क्योंकि उस एक पर्टिकुलर टाइम पे जब आप किसी चीज़ के लिए मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आप सिर्फ इसके बारे में सोचेंगे और कुछ भी नहीं सोचेंगे। ये सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है lawofattraction में manifestation का। ठीक है, तो जब आप इसके बारे में सोचेंगे तो आप उसको स्क्रिप्ट करेंगे। स्क्रिप्ट करने से क्या होता है, अगर स्क्रिप्टिंग टेक्निक आप कर रहे हैं तो जैसे मैंने न्यू मून स्पेल में बताया, स्पेल में नॉर्मली स्क्रिप्टिंग ही होती है। तो इसमें आपको क्या करना होता है कि जैसे आपने जब हम एग्ज़ाम्स देते हैं, ठीक है, अगर आप दे रहे हैं या फिर आप दे चुके हैं तो आपको पता होगा जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होते थे ना, अगर लगता था कि ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है या इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, तो हम उनके नोट्स बनाते थे, है ना। हम हमेशा लिख लिख के उस चीज़ को, हर कोई बोलता था बचपन से ही हमें पेरेंट्स बोलते बेटा लिख लिख के याद करो, लिख लिख के समझो उसको, वो जल्दी आपके माइंड में ग्रास्प करेगा। तो यही चीज़ होती है जब हम स्क्रिप्टिंग करते हैं, हम उस चीज़ को लिखते हैं। जब मैंने आपको बताया था एक पेपर पे मैंने पूरा लिखा था, तो लिखने का वे यही होता है कि आप अपने सबकॉन्शियस माइंड तक, अपने यूनिवर्स तक आप उस चीज़ को बताते हो कि भाई ये बहुत ही फर्म चीज़ है, ठीक है, आपको ये मिलना ही है, ये चीज़ आपकी है, आपको लेना है। तो ये तरीका होता है स्क्रिप्टिंग करके अपनी वाइब्रेशंस को, अपनी एनर्जीज़ को ट्यून करने का इस चीज़ तक पहुंचने के लिए, ठीक है। अब इसके बाद जब आप अपने सारे इंटेंशन, सारा फोकस कर लेते हैं, तो ये टेक्निक करके आपको लेट गो करना होता है। लेट गो क्या है? लेट गो करना मतलब भूल जाना। भूल जाना किस चीज़ को कि आपने ये टेक्निक परफॉर्म की, क्योंकि लेट गो करने के लिए आपको टेक्निक को लेट गो करना है, आपको अपनी विश को लेट गो नहीं करना, उसको नहीं भूलना है। विश तो आपको याद रहेगी ही, अगर वो विश आपके लिए इम्पॉर्टेंट है तो डेफिनेटली आपको याद रहेगा कि वो विश आपकी है। आपको सिर्फ भूल जाना है इस टेक्निक को कि आपने ये टेक्निक कर ली है, बस इसके बाद आपको सिर्फ एक बिलीव रखना है कि ये चीज़ आपकी थी और आपको मिल जाएगी। अगर आपने एक बार रेडियो को ट्यून कर दिया, आपने चैनल को ट्यून कर लिया है, तो उसके बाद तो वो सॉन्ग या वो चैनल आपके लिए वर्क करेगा ही। तो वैसे ही ये यूनिवर्स भी आपके लिए वर्क करेगा। आपको सिर्फ एक्शन परफॉर्म करना है, जो भी आइडियाज़ आएंगे थोड़ा सा एक स्टेप आगे जाना है, जो भी आपके आइडियाज़ आएंगे, क्योंकि आपको फ्यूचर से लेना है, है ना, तो आपके जो भी आइडियाज़ हैं उस पर आपको वर्क करना है, पॉजिटिव रहना है कि वो चीज़ आपकी ही है, यूनिवर्स तक आपकी जो प्रेयर्स हैं, आपकी जो भी विश है वो चली गई है, अब वो फुलफ़िल हो जाएगी। और उसके लिए आपको सिर्फ परफॉर्मेंस करनी है, जो भी एक्शन आप ले सकते हैं। सपोज़ मुझे अगर ये स्टोन लेने आना है तो मैं यहाँ से हाथ लेकर जाऊँगी एंड देन मैं स्टोन को उठाऊँगी। तो इसके लिए बहुत सारे तरीके होते हैं जो आपको परफॉर्म, मैं यहाँ से भी जा सकती हूँ, यहाँ से भी, अल्टीमेटली तो आपको ये स्टोन ही उठाना है, अल्टीमेटली आपको आपकी चीज़ ही मिलनी है। तो आपको सिर्फ उसके लिए जो भी आइडियाज़ आएंगे आपके माइंड में, आपको जो भी पॉसिबल चीज़ें होने लगेंगी, आपको उस चीज़ को देखना है और उसके लिए वर्क करना है, एक्शन लेना है। बिकॉज़ मैंने हर बार बताया है कि law of attraction 4 प्रिंसिपल्स पे वर्क करता है। पहला होता है आस्क, जब आपने वो रेडियो सेट किया, आपने फ्रिक्वेंसी सेट करी, आपने यूनिवर्स से उस चीज़ को मांग लिया है। सेकंड, आपको सिर्फ अब बिलीव रखना है कि अब आपने मांग लिया है क्योंकि आपका है तो आपको मिलेगा ही। अब आपसे वो कोई चीज़ कोई भी नहीं ले सकता, उस विश को आपसे कोई दूर नहीं कर सकता, वो आपकी ही है, ये आपको बिलीव रखना है। थर्ड, अब क्योंकि आपकी है तो आपको उस चीज़ को कैसे पाना है इस पर आपको फोकस करना है। और अगर वो चीज़ आपके, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है कि जो चीज़ आपकी है वो आपको मिलेगी ही, है ना। तो आपको बहुत ज़्यादा निगेटिव नहीं होना है इस चीज़ के बारे में, आपको जस्ट एक फर्म बिलीव रखना है और यूनिवर्स पर, गॉड पर इस चीज़ को छोड़ देना है। आ, वो <laughs> गीता में अगर आपने सुना हो तो हम हमेशा कहते हैं कि कर्म करो, फल की इच्छा मत रखो, क्योंकि फल पे आपका राइट नहीं। तो आपको सिर्फ अपना काम करना है, एक्शन परफॉर्म करना है कि ये चीज़ आपको मिल जाएगी क्योंकि आपकी है। कैसे मिलेगी, क्यों मिलेगी, ये आपको गॉड पे छोड़ देना है।
आपकी है तो डेफिनेटली आपको मिलेगी। एंड फोर्थ होता है रिसीव, आपको मिल ही जाएगी, ठीक है। अब जो manifestation में मैं आपको बोलती हूँ फोकस करना है, तो गाइस फोकस तो आपको हर चीज़ को पाने के लिए करना ही पड़ेगा। गीता में भी कहा गया है <laughs> योगस्थ कुरु कर्मणि, मतलब आपको कोई भी काम करने से पहले खुद को फोकस करना होगा, योग में लाना होगा, स्टेबल फॉर्म में लाना होगा। और यही एक पूरा का पूरा lawofattraction का, मतलब Gita and lawofattraction both are same. अगर आप कभी बहुत ध्यान से पढ़ें तो हर चीज़ बहुत ही ज़्यादा सिमिलर लगती है उसमें। आपको सिर्फ अपने आप को स्टेबल करना है एंड देन आपको इस चीज़ को पाने के लिए कोशिश करना है एंड ये आपको मिल जाएगी। ये आपको डाउट नहीं रखना है, लेकिन आ, आपकी विश के साथ अगर वो आपकी तो आपको मिलेगी, आपको ये फर्म बिलीव रखना है। यही लेट गो करने का मेन चीज़ है। आपको सिर्फ भूल जाना और अपने काम पे लग जाना है, दूसरे कामों पे लगना है, इस चीज़ को पाने के काम पे लगना है। लेकिन आपको ये नहीं सोचना कि आपने टेक्निक की है तो ये टेक्निक कब आपकी विशेज़ को पूरा कर देगी, कैसे हो जाएगा। नेगेटिव थॉट्स नहीं लाने, क्योंकि जो चीज़ आपकी आप उसके लिए बुरा नहीं सोचोगे, आप नहीं सोचोगे वो आपको मिलेगी या नहीं। तो बस आपको फर्म बिलीव रखना है, दैट्स इट, ठीक है। आपको सिर्फ उस पर काम करना है। और भी कोई डाउट है तो आप मुझे इंस्टा पे डीएम कर सकते हैं या फिर कमेंट में लिखकर आप मुझसे वो क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। I will answer on another video, या फिर अगर पॉसिबल हुआ तो मैं उसी कमेंट पे रिप्लाई भी कर दूँगी। सॉरी मैं अभी तक रिप्लाई नहीं कर पाई हूँ बिकॉज़ बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन किया तो मैंने डायरेक्ट ही वीडियो बना दिया है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, ये जो इन्फॉर्मेशन आपको दी है आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपका बहुत ज़्यादा थैंक यू, आपने मुझे इतना प्यार दिया, चैनल को इतना सपोर्ट किया। Thank you so much, bye bye.